तो जय हिंद मेरे प्यारे साथियों, कैसे हो आप सभी लोग। I hope कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों Railway Technician Bharti 2024 जिसका कि वर्तमान समय में ऑनलाइन आवेदन चल रहा है, आप सभी लोग को मालूम ही होगा। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं सभी अलग अलग 21 rrb जोन का लेटेस्ट फॉर्म फिलिंग डेटा के बारे में। देखिए इस वीडियो को देखने से आपको ये पता चलेगा कि कौन सा ऐसा जोन है ना जहां से सबसे ज़्यादा कैंडिडेट फॉर्म को फिल कर रहे हैं और कौन सा ऐसा जोन है जहां से कैंडिडेट सबसे कम मात्रा में फॉर्म को फिल कर रहे हैं, ठीक है ना। और अभी तक आप सभी लोगों ने फॉर्म को नहीं भरा है तो जरा सोच समझ करके फॉर्म को भरिएगा, क्योंकि बाद में आप सभी लोग rrb जो है वो चेंज नहीं कर सकते हो। इस चीज़ को मेरी ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। आइए बिना समय गवाए वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। देखिए दोस्तों, सबसे पहले मैं प्रयागराज डिवीजन की बात करूंगा तो यहाँ पर नंबर ऑफ टोटल सीटें 338 है, जिसके लिए अभी तक के डेटा के अनुसार मुझे ये पता चला है कि 15,000 से ज़्यादा बच्चों ने फॉर्म को भरा है। और देखिए ये जो डेटा है ना, ये कल शाम का डेटा मैं आपको बता रहा हूँ, हो सकता है कि इसमें कुछ इजाफा हो गया हो तो आप लोग ये मत कहिएगा कि सर आप रॉन्ग इन्फॉर्मेशन दे रहे हो और भी ज़्यादा फॉर्म भरे गए हैं, ठीक है ना। ये कल का मतलब कल शाम के डेटा के अनुसार जो है मैं चीज़ें आपको बता रहा हूँ। उसके अलावा दोस्तों मालदा डिवीज़न की अगर मैं बात करूंगा तो यहाँ पर 275 नंबर ऑफ टोटल सीटें हैं, जिसके लिए अभी तक के डेटा के अनुसार 7000 से ज़्यादा बच्चों ने फॉर्म को फिल किया है मालदा डिवीजन से। देखिए मालदा डिवीजन हो गया, उसके अलावा कोलकाता हो गया, सिलीगुड़ी हो गया, यहाँ से सबसे ज़्यादा बच्चे नॉर्थ ईस्ट हो गया, उसके अलावा वेस्ट बंगाल और बिहार के बच्चे सबसे ज़्यादा अप्लाई करते हैं, ठीक है ना। उसके अलावा उत्तर प्रदेश और बिहार के जो बच्चे हैं वो सबसे ज़्यादा जाना पसंद करते हैं साउथ रीजन में। देखिए जो साउथ के जो कैंडिडेट है ना, वे जो सरकारी नौकरी है उनको बिल्कुल भी तवज्जो नहीं देते हैं दोस्तों, ठीक है ना। उनको जो है खुद का बिजनेस करना ठीक लगता है या फिर फॉरेन कंट्री यानी कि विदेश में जाकर के काम करना ठीक लगता है। वो जो है सरकारी नौकरी को तवज्जो नहीं देते हैं। इस वजह से उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड, मध्य प्रदेश के जो बच्चे हैं वे साउथ एरिया में जा करके फॉर्म को फिल करते हैं, जैसे चेन्नई हो गया, मुंबई हो गया, बैंगलोर हो गया, इस तरह, ठीक है ना। आइए अब आगे बढ़ते हैं। पटना डिवीजन की अगर मैं बात करूंगा दोस्तों तो यहां पर देखिए 221 नंबर ऑफ टोटल सीटें और यहां पर सबसे ज्यादा बच्चे फॉर्म को फिल कर रहे हैं, मतलब कि 221 सीटों को लेकर के अभी तक के डेटा के अनुसार मुझे पता चला है कि 16,000 से ज़्यादा बच्चों ने फॉर्म को जो है फिल किया है पटना डिवीजन से। उसके अलावा रांची डिवीजन की अगर मैं बात करूंगा तो 350 सीटें हैं और यहां से भी रिकॉर्ड तोड़ मात्रा में अभी फॉर्म भरे जा रहे हैं, मतलब कि 20,000 से ज़्यादा बच्चों ने अभी तक जो है फॉर्म को भर दिया है। और दोस्तों ये अभी शुरुआत है। देखिए अपने इंडिया में क्या होता है कि लास्ट वीक में जब आवेदन की अंतिम तिथि जैसे जैसे नज़दीक आती जाती है ना, तब जो है रिकॉर्ड तोड़ मात्रा में फॉर्म भरे जाते हैं। तो बच्चे अभी देख रहे हैं कि किस जोन से ज़्यादा फॉर्म भरा जा रहा है, किस जोन से कम फॉर्म भरा जा रहा है, फिर बाद में जो है उसी के अकॉर्डिंग जो है वे फॉर्म को फिल करते हैं। यानी कि लास्ट का जो एक सप्ताह है ना, उसमें रिकॉर्ड तोड़ मात्रा में फॉर्म भरा जाएगा। और एक चीज़ मैं आपको और बताना चाहता हूँ दोस्तों, देखिए दोस्तों कोई भी कैंडिडेट क्या सोच करके फॉर्म को फिल करता है मैं आपको बता देना चाहता हूँ। तीन अहम चीज़ें हैं जो कि वो देखता है। पहली चीज़ तो ये है कि जिस जोन से वो फॉर्म को फिल कर रहा है ना, वहाँ पर नंबर ऑफ टोटल सीटें कितनी हैं, मतलब ज़्यादा है या फिर कम है। उसके अलावा जहां पर जिस जोन से वो फॉर्म को फिल कर रहा है वहां पर पिछली बार का कट ऑफ कितना गया था, ये चीजें भी कैंडिडेट देखते हैं। उसके अलावा तीसरे नंबर की बात करूंगा तो वो जो जोन जहां से वो बच्चा फॉर्म को फिल कर रहा है वो उसके घर से कितनी दूरी पर है, यानी कि डिस्टेंस भी देखता है कि वो ज़्यादा दूर है कि पास है। ये सारी चीज़ें देखने के बाद ही कोई भी जो कैंडिडेट है वो फॉर्म को फिल करता है, ठीक है ना। देखिए आगे मैं बात करूंगा भोपाल डिवीजन की, जहां पर चार सौ बावन नंबर ऑफ टोटल सीटें हैं और यहां से भी दोस्तों अच्छा खासा फॉर्म भरा जा रहा है, मतलब कि अट्ठारह हजार फॉर्म जो है वो अभी तक गिर चुका है भोपाल डिवीजन से। उसके अलावा कोलकाता डिवीजन की मैं बात करूंगा तो यहां पर पाँच सौ छह सीटें हैं और अभी तक के डेटा के अनुसार बीस हजार से ज़्यादा बच्चों ने फॉर्म को फिल किया है। और मैं आपको बार बार बता दे रहा हूं, ये जो डेटा मैं आपको बता रहा हूं ये कल शाम तक का डेटा है, ठीक है ना। अभी अगर हाल फिलहाल में आप सभी लोगों ने रजिस्ट्रेशन किया हो तो आप अपना रजिस्ट्रेशन का स्क्रीनशॉट मेरे टेलीग्राम चैनल पर भेज सकते हैं, जिससे कि लेटेस्ट डेटा के बारे में पता चल सके। टेलीग्राम चैनल का लिंक जो है मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी डाल रखा है, वहां पर आप सभी लोग अपना रजिस्ट्रेशन नंबर का स्क्रीनशॉट जो है वो भेज सकते हैं। देखिए काफ़ी सारे कैंडिडेट ऐसे हैं ना, रजिस्ट्रेशन नंबर पता चलने के बावजूद भी वो नहीं पता लगा पाते हैं कि इस जोन से कितना फॉर्म भरा गया है, क्योंकि देखिए उसमें कुछ कोड वर्ड शिफ्ट किया गया है, ठीक है ना। जो पहले शुरुआत के कुछ अच्छा रहते हैं वो अल्फाबेटिक सीरीज होते हैं, उसके बाद बीच में कुछ कोड दिया जाता है और लास्ट के कुछ अंक होते हैं जो कि बताता है कि इस डिवीजन से इस जोन से इतने फॉर्म फिल किए गए हैं, ठीक है ना। तो इस चीज़ को आप लोग समझने का प्रयास कीजिएगा। दोस्तों आइए अब आगे बढ़ते हैं। अजमेर डिवीजन की अगर मैं बात करूंगा तो यहां पर भी रिकॉर्ड तोड़ मात्रा में फॉर्म भरे जा रहे हैं। पाँच सौ बाईस नंबर ऑफ टोटल सीटें हैं और अभी तक के डेटा के अनुसार पच्चीस हजार से ज़्यादा बच्चों ने फॉर्म को फिल किया है, ठीक है ना। और अजमेर डिवीजन एक ऐसा डिवीजन है जहां से बच्चे सबसे ज़्यादा फॉर्म भी भरते हैं और यहां पर कंपटीशन भी बहुत तगड़ा रहता है, कट ऑफ भी अच्छा खासा यहां पर जाता है दोस्तों, ठीक है। सिकंदराबाद डिवीजन की मैं बात करूंगा तो यहां पर नंबर ऑफ टोटल सीटें जो है सात सौ चौवालीस है और यहां का डेटा मुझे अभी तक नहीं मिला है दोस्तों कि यहां से इस डिवीजन से कितने बच्चे फॉर्म भर रहे हैं। अगर आपके पास डेटा हो तो आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि सिकंदराबाद से कितना फॉर्म भरा गया है। मुझे डेटा नहीं मिला है, इस वजह से मैं आपको झूठा जो है जानकारी नहीं देना चाहता हूं। आइए अब आगे बढ़ते हैं। अहमदाबाद डिवीजन की अगर मैं बात करूंगा तो यहां पर सात सौ इकसठ नंबर ऑफ टोटल सीटें हैं और सबसे ज़्यादा रिकॉर्ड तोड़ फार्म भरे गए हैं, मतलब कि अभी तक के डेटा के अनुसार छियालीस हजार, जी हां दोस्तों छियालीस हजार से ज़्यादा बच्चों ने अहमदाबाद डिवीजन से फॉर्म को फिल किया है। तो आप सभी लोग देख सकते हो कि अहमदाबाद जो है वो पूरी तरीके से रेड जोन में आ रहा है। उसके अलावा अजमेर हो गया, कोलकाता डिवीजन हो गए, उसके अलावा दोस्तों ये रांची हो गए, ये सब के सब जो है ये समझ लीजिए कि रेड लिस्ट एरिया में आता है। यहाँ पर नंबर ऑफ टोटल सीटें तो ठीक ठाक है, लेकिन काफी सारे बच्चे ऐसे ना जो कि इसी डिवीजन से फॉर्म को फिल कर रहे हैं, मतलब यह है कि यहाँ पर कंपटीशन जो है ना वो बहुत ही तगड़ा मिलने वाला है। अब आइए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। भोपाल डिवीजन की मैं बात करूंगा तो यहाँ पर चार सौ सीटें हैं और यहाँ पर 18,000 से ज़्यादा बच्चों ने अभी तक फॉर्म को फिल किया है। उसके अलावा गोरखपुर डिवीज़न की मैं बात करूंगा तो 205 सीटें हैं और यहाँ पर देखिए दोस्तों काफ़ी कम मात्रा में फॉर्म गिरा है, ठीक है ना। 9,500 बच्चे, मात्र 9,500 बच्चे जो है यहाँ पर फॉर्म को फिल किए हैं। ये कल तक का डेटा के अनुसार मैं आपको चीज़ें बता रहा हूँ। उसके अलावा दोस्तों अगर चंडीगढ़ डिवीज़न की मैं बात करूंगा तो यहाँ पर देखिए 111 नंबर ऑफ टोटल सीटें हैं और 12,000 से ज़्यादा बच्चों ने फॉर्म को भरा है। तो ये सारी चीज़ें देखिए आप लोग देख लीजिएगा, समझ लीजिएगा, उसके बाद ही आप लोग फॉर्म को फिल कीजिएगा। देखिए इस बार की अगर मैं बात करूंगा ना तो ये जो कोलकाता, मुंबई, ये सारी जोन है ये तो रेड लिस्ट में आते हैं। मुंबई में सबसे ज़्यादा नंबर ऑफ टोटल सीटें हैं, तो स्वाभाविक सी बात है कि सबसे ज़्यादा फॉर्म जो है वो मुंबई से जो है भरे जाएंगे। तो ये कहने का मतलब ये है कि यहाँ पर कंपटीशन बहुत ही ज़्यादा तगड़ा रहने वाला है। तो अगर आपका भी मन है कि मैं मुंबई से फॉर्म को फिल करूं तो थोड़ा आप लोग सावधान हो जाइएगा, सोच समझ करके आप लोग जो है फॉर्म भरिएगा, ठीक है। देखिए जम्मू की अगर मैं बात करूंगा तो यहाँ पर नंबर ऑफ टोटल सीटें दो सौ इक्यानवे है और यहाँ का यहाँ पर कितने फॉर्म भरे गए हैं इसका मुझे अभी डेटा नहीं मिल पाया है। अगर आपके पास डेटा हो तो आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा और मुझे बताइएगा कि हाँ जम्मू से जो है कितना फॉर्म भरा गया है, मुझे इसका डेटा अभी बिल्कुल भी नहीं मिला है। उसके अलावा तिरुवनंतपुरम की अगर मैं बात करूँगा तो यहाँ पर दो सौ पचहत्तर सीटें हैं और अभी तक के डेटा के अनुसार दस हज़ार से ज़्यादा बच्चों ने फॉर्म को फिल किया है तिरुवनंतपुरम जोन से। उसके अलावा दोस्तों चेन्नई डिवीज़न की मैं बात करूंगा तो देखिए यहां से आठ सौ तैंतीस सीटें हैं और दोस्तों यहां पर भी अच्छा खासा जो है फॉर्म भरा जा रहा है। देखिए साउथ जोन जरूर है लेकिन यहां पर सबसे ज़्यादा बच्चे जो हैं उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड, मध्य प्रदेश से जाते हैं दोस्तों फॉर्म को फिल करने के लिए, ठीक है ना। इसलिए यहाँ पर नंबर ऑफ फॉर्म की संख्या अगर मैं बात बात करूंगा तो इक्कीस हज़ार से ज़्यादा बच्चों ने अभी तक के डेटा के अनुसार फॉर्म को भरा है ये चेन्नई जोन से, ठीक है। मुंबई जोन की अगर मैं बात करूंगा तो बारह सौ चौरासी सीटें हैं दोस्तों और यहाँ पर भी बिल्कुल रिकॉर्ड तोड़ फॉर्म भरा जा रहा है। मतलब छियालीस हज़ार से ज़्यादा बच्चों ने अभी तक के डेटा के अनुसार फॉर्म को फिल किया है। छियालीस हज़ार सीटें जो है वो अब छियालीस हज़ार फॉर्म जो है वो कम नहीं होते हैं। और दोस्तों ये अभी शुरुआत है, मैं आपको बता रहा हूँ जैसे जैसे समय बीतेगा ना वैसे वैसे अभी और भी रिकॉर्ड तोड़ मात्रा में फॉर्म गिरने वाला है। मतलब कि अभी तो ये केवल समझ लीजिए कि केवल फिफ्टी परसेंट है, बल्कि फिफ्टी परसेंट से भी कम है। अभी जो लास्ट का एक सप्ताह होगा ना उसमें रिकॉर्ड तोड़ फॉर्म गिरने वाले हैं, ये जान के चलिए। बैंगलोर डिवीज़न की अगर मैं बात करूँगा तो दोस्तों यहाँ पर जो है एक सौ बयालीस सीटें हैं और ग्यारह हज़ार से ज़्यादा बच्चों ने अब तक के डेटा के अनुसार फॉर्म को फिल किया है। उसके अलावा मुजफ्फरपुर डिवीज़न की मैं बात करूंगा तो यहां पर देखिए काफ़ी कम बच्चे फॉर्म को फिल कर रहे हैं। मतलब कि ये ऐसा जोन है जो कि कह सकते हैं कि सेफ जोन के अंतर्गत आता है। यहां पर नंबर ऑफ टोटल सीटें जो है एक सौ तेरह है और यहां पर अभी मात्र छह हज़ार बच्चे, जी हां दोस्तों छह हज़ार बच्चे मात्र फॉर्म को फिल किए हैं मुजफ्फरपुर डिवीजन से। उसके अलावा गुवाहाटी की अगर मैं बात करूंगा दोस्तों तो छह सौ अट्ठाईस नंबर ऑफ टोटल सीटें हैं और यहां से भी उन्नीस हज़ार से ज़्यादा बच्चों ने फॉर्म को फिल किया है। मैं यहां पर लिख दे रहा हूं उन्नीस हज़ार से ज़्यादा बच्चों ने गुवाहाटी डिवीजन से फॉर्म को फिल किया है। उसके अलावा सिलीगुड़ी की मैं बात करूंगा तो यहां पर देखिए नंबर ऑफ टोटल सीटें भी कम है और काफ़ी कम बच्चे यहां से फॉर्म को अप्लाई कर रहे हैं। मतलब कि अभी तक के डेटा के अनुसार आठ हज़ार सात सौ। जी हाँ दोस्तों, आठ हज़ार सात सौ से ज़्यादा बच्चों ने अभी तक फॉर्म को यहाँ पर फिल किया है सिलीगुड़ी डिवीजन से। उसके अलावा बिलासपुर की अगर मैं बात करूँगा तो देखिए पिछली बार जब railway एएलपी की जब भर्ती आई थी ना, वहाँ पर भी बिलासपुर, सिकंदराबाद, कोलकाता, मुंबई, चेन्नई यहाँ से सबसे ज़्यादा फॉर्म भरे गए थे। और इस बार भी दोस्तों बिलासपुर की अगर मैं बात करूँगा तो आठ सौ इकसठ सीटें हैं और रिकॉर्ड तोड़ मात्रा में फॉर्म भरा जा रहा है। मतलब कि अभी तक के डेटा के अनुसार चालीस हज़ार से ज़्यादा बच्चों ने फॉर्म को फिल किया है बिलासपुर डिवीजन से। तो आप लोग समझ सकते हो दोस्तों कि अभी ये केवल शुरुआत है। अभी जानते हैं जो मार्च का महीना जब बीत जाएगा ना तो आप लोग खुद ही देखोगे अलग अलग rrb जोन से रिकॉर्ड तोड़ मात्रा में फॉर्म भरे जाएंगे। तो दोस्तों आप सभी लोग ये कह सकते हो कि एक सिलीगुड़ी हो गए, गुवाहाटी हो गया, मुजफ्फरपुर हो गया, उसके अलावा दोस्तों तिरुवनंतपुरम हो गया, ये सब ऐसे rrb जोन है ना जहां से बच्चे जो है कम इंटरेस्ट ले रहे हैं, इसको सेफ जोन आप सभी लोग बोल सकते हो। उसके अलावा अगर बात करेंगे बेंगलोर की, मुंबई की, चेन्नई की, उसके अलावा इधर पटना की, भोपाल, कोलकाता, तो दोस्तों यहाँ पर सबसे ज़्यादा बच्चे जो है फॉर्म को फिल कर रहे हैं। यहाँ पर कंपटीशन भी बहुत ही तगड़ा रहने वाला है। तो दोस्तों ये मैंने आपको बता दिया है सभी अलग अलग इक्कीस rrb जोन का लेटेस्ट फॉर्म फिलिंग डेटा के बारे में। और देखिए एक बात मैं आपको और क्लियर कर देना चाहता हूं कि railway की जो वैकेंसी आती है ना, इसका सर्वर जो है जल्दी स्लो नहीं होता है, ठीक है ना। तो बच्चे क्या करते हैं अधिकतर जब सेकेंड लास्ट डे बचता है ना तब जाकर के फॉर्म को फिल करते हैं। लास्ट डेट की अगर मैं बात करूंगा तो आठ अप्रैल दो हज़ार चौबीस रहने वाला है और आज तारीख है उनतीस मार्च, ठीक है ना। तो अभी भी आपके पास लगभग ग्यारह दिन का समय बचा है क्योंकि इकतीस तारीख का महीना लगेगा, ठीक है ना। तो आराम से आप लोग सोच समझ करके फॉर्म को फिल कीजिएगा क्योंकि rrb आप लोग बाद में चेंज नहीं कर सकते हो, ठीक है ना। पोस्ट की अगर मैं बात करूंगा तो नौ हज़ार एक सौ चौवालीस पदों पर यह भर्ती आई हुई है, जिसमें टेक्नीशियन ग्रेड वन और टेक्नीशियन ग्रेड थ्री के पद पर यहां पर यह भर्ती आई हुई है। तो दोस्तों यही सारा सब कुछ जानकारी देना था। देखिए अगर आप सभी लोग अभी हाल फिलहाल में रजिस्ट्रेशन किए हैं किसी भी जोन से तो आप अपना रजिस्ट्रेशन का जो स्क्रीनशॉट है वो टेलीग्राम चैनल पर सेंड कर सकते हो या फिर कमेंट सेक्शन में भी बता सकते हो, जिससे कि हम लोगों को ये पता चल सके कि इस जोन से कितना फॉर्म भरा जा रहा है, लेटेस्ट डेटा के बारे में जानकारी जो है मिल सके। तो दोस्तों यही सारा सब कुछ जानकारी देना था। देखिए गर्मी कुछ ज़्यादा ही लग रही है, आप सभी लोग मेरे चेहरे पर पसीना देख पा रहे होंगे, इसलिए मैं कहता हूं कि आप सबके लिए इतना मेहनत करता हूं, आप सभी लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब किया कीजिए क्योंकि आपका एक लाइक और एक सब्सक्राइब ना अंदर से बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है इसी तरह के वीडियो बनाने के लिए। बाकी दोस्तों फिर मिलूंगा किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।